बचपन में तुमने तकिए से तो खूब लड़ाई की होगी। अब इसी की मदद से impulse के बारे में कुछ जानते हैं। अब मान लो कि तुम अपनी बहन के साथ तकिए से फाइट कर रहे हो और उसने एक तकिया तुम्हारे मुंह पे दे मारा। ये तकिया कुछ ऐसे आएगा, तुम्हारे चेहरे से टकराएगा, थोड़ा कंप्रेस होगा और फिर ये रिकॉइल करके वापस चला जाएगा। तो यहाँ पे दिया हुआ है कुछ कुछ चीज़ें, जैसे कि तकिए की मास, और ये हमारे पास है एज पॉइंट टू के जीज, हल्का तकिया है। फिर तकिया तुम्हारी तरफ आ रहा था कुछ दस मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी के साथ लेफ्ट दिशा में, और टकराने के बाद ये थोड़ी कम वेलोसिटी से वापस जाने लग गया, कुछ मान लेते हैं पाँच मीटर पर सेकंड की वेलोसिटी राइट दिशा में। अब जब ये तकिया तुम्हारे चेहरे से टकरा रहा था ना, तो इसे कुछ समय लगा होगा कांटेक्ट में, क्योंकि ये पहले आया कांटेक्ट में, फिर ये कॉम्प्रेस हुआ थोड़ी देर तक, उसके बाद ये रिकॉइल करना चालू कर रहा है, है ना। तो ये भी मान लेते हैं कि हमें दिया हुआ है समय का अंतराल जब ये तकिया तुम्हारे चेहरे से कांटेक्ट में था एज पॉइंट जीरो टू सेकेंड्स। अब सवाल है हमारे पास, what was the impulse on the pillow from the person. अब तकिए पे कितना impulse लग रहा है चेहरे से, तुम्हारे चेहरे से। तो हमें पता है कि impulse हम कैसे लिखते हैं। Impulse को सबसे पहली बात हम डिनोट करते हैं जे से। अब वैसे तो impulse में कोई जे है नहीं, लेकिन हम आई का इस्तेमाल कर नहीं सकते थे क्योंकि आई का इस्तेमाल तो करंट के लिए हो गया है। तो इसलिए मैं क्या करता हूँ कि impulse को याद रखने के लिए मैं इसे याद रखता हूँ जिम्पल्स से, ताकि जे मुझे याद रहे। अब मुझे पता है कि impulse because of force is equal to that force, force into change in time, समय का अंतराल। अगर किसी फोर्स के कारण impulse मुझे निकालना है तो मैं उस फोर्स को उसके समय के अंतराल से मल्टीप्लाई कर दूंगा, जि-, जितने समय के लिए वो फोर्स लग रहा है। अब देखो यहां पे मुझे निकालना है impulse इस तकिए पे फ्रॉम माय फेस, लेकिन मुझे ये फोर्स तो पता नहीं है, तकिए पे मैं कितना फोर्स लगा रहा हूं ये तो मुझे पता है नहीं, तो यानी कि इस फॉर्मूले का इस्तेमाल करके तो हम नहीं निकाल पाएंगे। तो मेरे पास एक और तरीका है। मुझे पता है कि net impulse, net impulse on a body is equal to change in momentum of the body. Change in, अ, इसे मैं इस कलर से दिखा लेता हूं, change in momentum of the body. अब ऐसा इसलिए क्योंकि देखो, अ, नेट impulse हो जाएगा net force F net into समय का अंतराल, जितने समय तक नेट फोर्स लग रहा था, ठीक है। और नेट फोर्स होता है change in momentum by change in time, rate of change of momentum. तो चेंज इन टाइम कैंसिल और चेंज इन मोमेंटम बचेगा, यही तो हमने लिख रखा है। अब इसके बारे में डिटेल में हमने कुछ पिछले वीडियोस में बात की है, तो अगर तुम्हें ये थोड़ा कंफ्यूजिंग लग रहा है ना तो तुम उन वीडियोस को देख के आना। अब अगर तुम्हें ये समझ में आ रहा है तो देखो इसे भी याद करने का मेरे पास एक तरीका है, जैप फैट, जे ये कुछ ए जैसा लग रहा है, P zap F A T fat, तो इसे मुझे याद करने में थोड़ी आसानी हो जाती है। तो चलो देखो, मुझे ये तो पता नहीं है कि फोर्स कितना है, नेट फोर्स कितना है, ठीक है, लेकिन मैं चेंज इन मोमेंटम निकाल सकता हूं तकिए का। तो आओ इसे कैलकुलेट करने की कोशिश करते हैं। चेंज इन मोमेंटम हो जाएगा momentum final Minus momentum initial. Momentum is equal to mass into velocity. Mass दी हुई है, वेलोसिटी दी हुई है। अब फाइनल मोमेंटम निकालते हैं। फाइनल मोमेंटम हो जाएगा पॉइंट टू केजीज इंटू वेलोसिटी है फाइव मीटर पर सेकेंड, और ये क्योंकि राइट की दिशा में है इसलिए साइन कन्वेंशन का मैं इस्तेमाल करके प्लस फाइव लिखूंगा, into plus five metre per second. अभी मैं यूनिट्स को यहाँ पे नहीं लिख रहा हूँ क्योंकि जगह हमारे पास उतनी है नहीं। इससे मैं सब्ट्रैक्ट कर देने वाला हूँ इनिशियल मोमेंटम, और इनिशियल मोमेंटम थी initial mass into initial velocity. Mass तो हमारे पास सेम ही है पॉइंट टू केजीज, इनिशियल वेलोसिटी है टेन मीटर पर सेकेंड। अब देखो यहाँ पे वेलोसिटी है लेफ्ट दिशा में, इसलिए साइन कन्वेंशन का इस्तेमाल करके मैं माइनस लिखने वाला हूँ यहाँ पे, ठीक है, minus ten metre per second. अब यहाँ पे साइन का बहुत ही ध्यान रखना, दोनों वेलोसिटीज अलग-अलग डायरेक्शन में है इसलिए दोनों की साइन अलग-अलग होगी। अगर तुम साइन सही नहीं डालोगे तो तुम्हारे पास आंसर बिल्कुल ही अलग आ जाएगा, ठीक है। अब इसे कैलकुलेट करते हैं तो मेरे पास आ जाएगा initial momentum is equal to five two, ये हो जाएगा वन, और इसकी यूनिट्स हो जाती है केजी मीटर पर सेकेंड, ये तो तुम्हें पता ही होगा। माइनस यहाँ पे है point two into ten, minus ten, ठीक है, तो ये माइनस माइनस तो पहले मैं प्लस कर देता हूँ, पॉइंट टू इंटू टेन ये हो जाएगा टू, टू के जी मीटर पर सेकेंड। तो ये आ गया टोटली मेरे पास थ्री के जी मीटर पर सेकेंड। ये हो गई मेरी नेट impulse, क्योंकि नेट impulse ये नेट चेंज इन मोमेंटम के बराबर है, है ना। अब उसे लिख लेते हैं, ये हो गया मेरे पास नेट impulse. अब ये नेट impulse भी एक वेक्टर क्वांटिटी होने वाली है, यहाँ पे भी ये वेक्टर क्वांटिटी है, ये भी वेक्टर, क्योंकि फोर्स यहाँ पे वेक्टर है, और यहाँ पे नेट impulse बराबर है चेंज इन मोमेंटम के, और चेंज इन मोमेंटम भी तो वेक्टर ही होने वाला है ना, क्योंकि मोमेंटम वेक्टर होता है तो मोमेंटम का चेंज भी वेक्टर होने वाला है। अब देखो यहाँ पे चेंज मोमेंटम आया मेरे पास प्लस थ्री के जी मीटर पर सेकेंड प्लस, इसका मतलब ये हुआ कि तकिए पे जो नेट impulse लग रहा होगा वो राइट दिशा में लग रहा होगा, और ये सही बात भी है क्योंकि देखो हम इस पे जो फोर्स लगा रहे हैं ना अपने चेहरे से, वो तो राइट दिशा में ही है, ठीक है, तो यानी कि नेट impulse इस फोर्स के कारण भी राइट दिशा में होने वाला है। और अगर तुम ऐसे भी देखो तो इस तकिए का जो चेंज इन मोमेंटम आया ना वो भी राइट दिशा में है, पहले मोमेंटम इस दिशा में थी और फिर फाइनल मोमेंटम होगी इस दिशा में, तो यानी कि चेंज मोमेंटम इस दिशा में आ रहा है, इसलिए नेट impulse भी इसी दिशा में होगा, राइट दिशा में, और वो होती है पॉजिटिव। तो ये तो हमें बिल्कुल ही सही आया है। अब तुम ये सोच सकते हो कि यहाँ पे हमने कैलकुलेट किया है impulse नेट। अब इसका मतलब हो गया कि सारे फोर्सेस के कारण, पिलो पे जो भी सारे फोर्सेस लग रहे हैं उन सब के कारण हमने impulse कैलकुलेट कर लिया है। लेकिन सवाल में तो हमसे पूछा था कि what was the impulse on the pillow from the person, यानी कि तुम्हारे कारण जो फोर्स लग रहा होगा ना, मान लो कि तुम इसे ढकेल रहे हो, तुम्हारे चेहरे से जो फोर्स लग रहा है पिलो पे वो कुछ इस दिशा में लग रहा है, तो इस फोर्स के कारण जो impulse होगा हमें सिर्फ और सिर्फ वही कैलकुलेट करना था। तो ये तो गलत हो गया यार, क्योंकि मुझे दिख रहा है कि यहाँ पे एक और फोर्स है और वो है ग्रेविटी का फोर्स नीचे की तरफ।
एम जी। तो ये नेट impulse हमें, हमने निकाल दिया यहाँ पे थ्री के जी मीटर पर सेकेंड। तो ये सही नहीं है। देखो नेट impulse हमने जो कैलकुलेट किया है वो हमने निकाला था एज चेंज इन मोमेंटम, और मोमेंटम हम चेंज कैलकुलेट कर रहे हैं केवल एक्स डायरेक्शन में। यहाँ देखो इनिशियल वेलोसिटी एक्स में है और फाइनल वेलोसिटी भी एक्स डायरेक्शन में है, तो यानी कि जो नेट impulse आया ना ये भी एक्स डायरेक्शन का आया। इसे मैं लिख लेता हूँ, चेंज इन मोमेंटम ये है एक्स की, और जो नेट impulse आया ये भी है एक्स डायरेक्शन का। अब देखो वाई डायरेक्शन में जो ग्रेविटी की फोर्स है इसके कारण जो चेंज इन मोमेंटम आएगा वो तो केवल वाई में ही आएगा, ये तो एक्स डायरेक्शन की चेंज इन मोमेंटम को अफेक्ट नहीं करने वाला है। तो यानी कि इसके कारण जो impulse आएगा वो वाई डायरेक्शन का impulse वो अलग आएगा, ठीक है। और एक्स डायरेक्शन में जो impulse आया है ना वो केवल एक ही फोर्स के कारण आया है, क्योंकि एक्स में एक ही फोर्स है और वो है तुम्हारे फेस से जो फोर्स लग रहा है पिलो पे ना, सिर्फ और सिर्फ उसके कारण। तो यानी कि हमने अपना सवाल सही सही सॉल्व कर लिया है। हमने निकाल लिया impulse on the pillow because of the person, यानी कि तुम्हारे फेस के कारण जो फोर्स लग रहा है उसके कारण जो impulse आया ना वो हमने कैलकुलेट कर लिया है, वही बराबर होगा impulse नेट के। अब देखो एक छोटी सी बात मैं तुम्हें ये बताना चाहूंगा कि अगर ये दोनों फोर्सेस एक ही डायरेक्शन में होते, एक ही एक्सिस के अलोंग होते ना, तो भी उस केस में तुम ग्रेविटी को नेग्लेक्ट कर सकते थे, क्योंकि ग्रेविटी का फोर्स बहुत ही छोटा हो जाएगा तुम्हारे फोर्स के कारण। इस छोटे से टाइम ड्यूरेशन में जो तुम्हारा फोर्स लग रहा है ना ये बहुत ही बड़ा है कंपेयर टू ग्रेविटी, इसलिए जो impulse तुम्हारे फोर्स के कारण आएगा वो बहुत ही बड़ा होगा कंपेयर टू ग्रेविटी के फोर्स के कारण। इसलिए कोलिजन के प्रॉब्लम्स में अगर ग्रेविटी सेम डायरेक्शन में हो अप्लाइड फोर्स के, तो तुम ग्रेविटी को नेग्लेक्ट भी कर सकते हो। तो हमने यहाँ पे निकाल लिया net impulse on the pillow, ये आया plus three K G metre per second. अब एक और सवाल बना लेते हैं जल्दी से, इससे मैं हटा देता हूं। ये हो गया हमारा सवाल, What was the average force on the person's face from the pillow? तुम्हारे चेहरे पे ये तकिया एक फोर्स लगा रहा होगा, हमें उस फोर्स को कैलकुलेट करना है। तो देखो हमने कैलकुलेट कर लिया था net impulse on the pillow, ये आया था प्लस, ये मैं फिर से लिख लेता हूं, प्लस थ्री के जी मीटर पर सेकेंड, और ये बराबर है यहाँ पे net force into change in time के। नेट फोर्स तो कह रहा हमें कैलकुलेट ही करना है, चेंज इन टाइम अब ये दिया हुआ है पॉइंट जीरो टू सेकेंड्स का। अब अगर मैं दोनों साइड पॉइंट जीरो टू से डिवाइड कर दूं, यहाँ भी और यहाँ भी, तो यहाँ वाला ये तो कैंसिल आउट हो जाएगा, तो इसे हटा देते हैं और लेफ्ट हैंड साइड में आ जाएगा पॉइंट जीरो टू सेकेंड्स। अब अगर मैं इसे डिवाइड करूं तो मेरे पास फाइनली आने वाला है three divide by point zero two, ये हो जाएगा वन फिफ्टी और यूनिट्स आ जाएंगे KG metre per second per second, यानी कि न्यूटन्स, और ये पूरा प्लस है, तो ये हो गया मेरे पास नेट फोर्स।
और ये नेट फोर्स क्योंकि प्लस आ रहा है, यानी कि ये राइट डायरेक्शन में है। अरे ये क्या हो गया? तो देखो, यहाँ पे हमने कैलकुलेट किया था net impulse on the pillow, तो जो नेट फोर्स आएगा ना वो भी होगा on the pillow, net force on the pillow in the x direction. और ये है प्लस, तो यानी ये तो जाहिर सी बात है तुमने इस पे फोर्स लगाया था राइट डायरेक्शन में, यही तो हमने यहाँ पे दिखा रखा है। लेकिन सवाल में हमसे पूछा जा रहा है net force on the person's face from the pillow, यानी कि तुम्हारे चेहरे पे कौन सा फोर्स लग रहा होगा, ये हमें कैलकुलेट करना है। तुमने इस पे फोर्स लगाया राइट दिशा में, तो तुम पे ये फोर्स लगा रही हो कि लेफ्ट दिशा में। और न्यूटन का थर्ड लॉ हमें बताता है कि ये दोनों फोर्सेस इक्वल एंड ऑपोजिट होने वाले हैं डायरेक्शन में, यानी कि ये जो फोर्स है ना जो सवाल में पूछा जा रहा है, ये बस इसकी ऑपोजिट होने वाली है, और वो हो जाएगी minus one fifty newtons, one fifty newtons left direction में। तो यहाँ पे हमने अपना दूसरा सवाल भी सॉल्व कर लिया है। आओ एक बार रिकैप करते हैं। तो हमने देखा कि अगर किसी फोर्स के कारण तुम्हें impulse निकालना है तो वो फोर्स इंटू डेल्टा टी कर देना, समय का अंतराल जिसके दौरान ये फोर्स एक्ट कर रही है। और अगर तुम्हें नेट फोर्स दिया हुआ हो किसी बॉडी पे, तो that in delta T into delta T कर दोगे तो तुम्हें आ जाएगा net impulse in that direction, जिस डायरेक्शन में नेट फोर्स है उसी की डायरेक्शन में नेट impulse भी आ जाएगी। और ये बराबर होती है चेंज इन मोमेंटम के, change in momentum in that direction. तो यानी कि अगर कोई नेट impulse लग रहा है किसी बॉडी पे किसी डायरेक्शन में, तो उस डायरेक्शन में मोमेंटम में चेंज आएगा ही आएगा। और इसे हम दिखाते हैं, इस पूरी चीज को हम दिखाते हैं इस इक्वेशन से, J net is equal to change momentum and this is equal to F net into delta T. और इसे याद करने का एक तरीका है J A P F A T, jab fat.